आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार ब्रेकफास्ट की रेसिपी, जिसे बनाना आसान तो है ही, साथ में ये बहुत ही टेस्टी है। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ब्रेड पोहा की रेसिपी, जो कि टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही हेल्दी होता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी बनाकर तैयार कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। तो इसे बनाने के लिए मैं ले ली हूँ चार ब्रेड। तो मैं यहाँ वाइट ब्रेड का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं या फिर बंद पाव भी ले सकते हैं। इन्हें हमें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है इस तरह से। आप इसे सुबह के नाश्ते के लिए जल्दी से बनाकर तैयार कर सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो इस तरह से काट ली हूँ मैं, देखिए इतना छोटा छोटा सारे ब्रेड इसी तरह काट के तैयार कर ली हूँ। अब मैं ले ली हूँ एक उबला हुआ आलू, थोड़ा बड़ा साइज का ली हूँ। तो इसे उबाल कर पहले ठंडा कर ली थी और अब मैं इसे छोटा छोटा काट लूँगी। इसे भी हमें छोटा ही काटना है। देखिए इस तरह से छोटा छोटा काट रही हूँ। तो आलू को काट ली हूँ मैं। अब मैं कढ़ाई को गर्म कर ली हूँ, इसमें डाल दूँगी दो बड़े चम्मच के करीब में तेल। आप चाहें तो इसे और हेल्दी बनाने के लिए इसमें घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा छोटा चम्मच राई डालूंगी, राई को हमें कड़कने देना है। सात से आठ कड़ी पत्ते डाल दूँगी। एक प्याज ले ली हूँ, उसे इस तरह से पतला पतला काट ली हूँ, इसे डाल दूँगी। प्याज को हमें हल्का सा भुनना है, तो चलाते हुए भून लूँगी। बस हल्का सा नरम करना है इसे। प्याज को हल्का सा भून ली हूँ, इतना ही पकाना है हमें। अब मैं डालूँगी इसमें एक टमाटर, जिसे इस तरह थोड़ा मोटा मोटा ही काट ली हूँ। अब मैं डालूँगी इसमें आधा कप हरा मटर। मटर को साथ में ही पका लेना है टमाटर के। आधा छोटा चम्मच या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दूँगी। दो हरा मिर्च को बारीक काट के डाल ली हूँ। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची को स्किप कर सकते हैं। इसे मिक्स कर देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और लो फ्लेम पर इसे ढककर थोड़ी देर पका लेंगे। मटर को हल्का सा पका लेना है हमें। तो यहाँ इसे पकते हुए लगभग दो मिनट हो चुके हैं। इसे चला लूँगी और अब मैं इसे अच्छा सा कलर देने के लिए एक चौथाई छोटा चम्मच डाल दूँगी हल्दी पाउडर। बस थोड़ा सा ही डाल ली हूँ। मिक्स कर लूँगी इसे, तो मिला ली हूँ यहाँ। और अब मैं इसमें डाल दूँगी जो आलू हमने काट के रखा हुआ है उबला हुआ, उसे। इसमें मैं उबला हुआ आलू डाल ली हूँ ताकि ज़्यादा देर इसे पकाने की ज़रूरत ना पड़े। तो बस इसे मिक्स कर लूँगी और साथ में ब्रेड भी डाल दूँगी। सभी चीज़ों को हमें मिला लेना है अच्छे से।
अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच नींबू का रस। इससे इसका टेस्ट जो होता है एकदम चटपटा सा हो जाता है। मिक्स कर लूँगी और बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे ढककर एक मिनट तक पका लूँगी। ज़्यादा देर हमें पकाना नहीं है इसे, तो बस ढक देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। और यहाँ एक मिनट हो चुका है, हमारा ब्रेड पोहा बनकर तैयार है। इसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा हरा धनिया, इसे मिला लूँगी और गैस के फ्लेम को ऑफ कर दूँगी। और बिल्कुल मज़ेदार सा हमारा ब्रेकफास्ट बनकर तैयार है पाँच मिनट के अंदर में। अब मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। इसे देखकर ही बच्चे खुश हो जाते हैं, तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गर्मा गर्म हमारा ब्रेड पोहा तैयार है। ये पोहा इतना टेस्टी बनता है कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाना पसंद करेंगे। मेरे घर में ये पसंद किया जाता है टोमेटो केचप के साथ। आप इसे कैसे खाना पसंद करेंगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।